हेलो फ्रेंड्स स्वागत आपका मेरे यूटूब चैनल राइजिंग घुरावल पर मैं हूँ आपका फ्रेंड परमेश्वर सिंग और इस वीडियो में हम देखने वाले हैं अधि यहां पर क्लिक करता हूँ तो यहां पर देखे लिंक आ गया Microsoft make code arcade, और अब मैं इस पर click करता हूँ, और देखिए process हो रहा है, और यह देखिए make code arcade open हो चुका है, और अब मैं click करता हूँ new project पर, और यहाँ पर मैं program name type करता हूँ, program 4, और मैं create button पर click करता हूँ, और यह process हो रहा है, और यह देखिए है make code arcade का editor और यहाँ पर अब मैं code write करता हूँ तो इसके लिए मैं सबसे पहले click करता हूँ variables block पर और यहाँ पर देखिए option है make a variable इस पर मैं click करता हूँ और यहाँ पर मैं variable name write करता हूँ num1 और मैं ok button पर click करता हूँ और यहां पर देखी variable आ चुका है और अब मैं यह जो change block है इसे यहां से drag करूँगा और यहां पर मैं drop करूँगा और इसकी value को मैं set करता हूँ 18 और मैं फिर से एक और variable create करूँगा और इसके लिए मैं click करता हूँ variables block और यहां देखी option है make a variable और अब मैं इस option पर click करता हूँ यहां पर मैं variable का name reminder store करने के लिए और इसके लिए मैं variables block पर click करता हूँ और यहाँ देखिए option है make a variable इस पर मैं click करता हूँ और यहाँ पर मैं variable का name रैड करता हूँ और यहाँ देखिए reminder block है इसे मैं यहाँ पर drag करके यहाँ पर drop करता हूँ और यहाँ पर मैं set करूँगा num1 और num2 variable को ओके तो यहाँ देखिए num1 है इसे मैं drag करके यहाँ पर drop करता हूँ और यहाँ देखिए num2 है इसे भी मैं यहाँ पर drop करता हूँ और finally मैं इसे यहाँ पर set कर देता हूँ ओके तो यहां पर देखिए जो REM variable है उसमें reminder आ चुका होगा ओके तो इसे मैं screen पर print करता हूँ ओके तो इसके लिए मैं advance block पर क्लिक करूंगा sorry पहले मैं game block पर क्लिक करूंगा और यहां पर यह एक block होगा splash, इसे मैं यहाँ पर drag करके drop कर लेता हूं, और अब मैं advance पर click करूँगा, और यहाँ देखिए text block है, इस पर मैं click करूँगा, और यहाँ से मैं join block को drag करके, यहाँ पर drop करूँगा, और यहाँ पर मैं message change करता हूं, reminder is, ओके, is equal to, और यहाँ पर मैं rem variable को drop करता हूं, और यहाँ पर मैं rem variable को drop कर देता हूं, तो देखिए screen पर इसका output आ जाएगा, थोड़ा मैं wait करता हूं, तो यह देखिए, इसका output आ गया, reminder is 3, ओके, अब मैं code को continue करता हूं, और मैं calculate करता हूं quotient, ओके, तो इसके लिए मैं एक और variable clear करता हूं, ओके, और इसका name मैं write करता हूं QT, और फिर मैं click करता हूं OK बटन पर, ओके, और मैं set block को यहाँ से drag करके, यहाँ पर drop करता हूं, और फिर मैं math block पर click करता हूं, और यहाँ देख क्लिक करता हूं variables block पर और यहां से मैं num1 को drag करता हूं और फिर मैं num2 को भी drag करके यहां पर drop करता हूं और अब मैं इस block को copy कर लेता हूं और फिर मैं paste करता हूं और यहां पर मैं message change कर देता हूं quotient is equal to और यहां पर मैं variable change कर देता हूं qt और अब मैं इसे drag करके यहां पर drop करता हूं और यहां पर देखिए इसका output आ जाएगा ओके देखिए रिवाइंडर आ चुका है और अब मैं क्लिक करूंगा ए बटन पर ओके तो देखिए next जो output है quotient is 3.6 आ चुका है ओके ओके फ्रेंड्स तो इस तरह से ए प्रोग्राम प्रॉपरली वर्क कर रहा है आप चाहें तो वीडियो पॉस करके screenshot ले लिजी या फिर इसे नोट कर लिजी ओके ओके फ्रेंड्स तो इस तरह से वीडियो कंप्लेट हो चुकी है यदि आपको इस वीडियो अच्छी लगी हो से लाइक करें शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें थैंक्स फर वाशिंग